27 जुलाई शनिदेव का वार आज है शनिवार। कुंडली में बन रहा है धृति योग। रुके हुए काम को पूरा करने के लिए आज ये योग आपकी मदद करेंगे। चंद्र मंगल का पराक्रम और लाभ का संबंध, नया लाभ मिल सकता है। परिवार के साथ कोई स्पिरिचुअल यात्रा हो सकती है। शनि चंद्रमा का द्विद्वादश का संबंध, खर्चे बढ़ेंगे और कहीं पैसा भी फंस सकता है। प्रोफेशन तौर पर आपको सक्सेस मिले, इसके लिए विशेष उपाय बताऊंगा। कार्यक्रम के अंत में जानेंगे सूर्य चंद्रमा का योग अगर आपकी कुंडली में 7th house में तो क्या होगा इसका प्रभाव। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं suresh shrimali और आप देख रहे हैं 27 जुलाई शनिवार आज का राशिफल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। राशिफल की शुरुआत एक बात से करना चाहूंगा, आप खुद को स्वीकार करें जैसे भी हैं आप। दुनिया में हर तरह की विचारधारा वाले लोग मिलते हैं जो येन केन प्रकारेण अपना काम बना लेते हैं, चाहे इसके लिए उन्हें साम दाम दंड भेद कुछ भी अपनाना क्यों न पड़े। हो सकता है कि आप भेड़ियों के झुंड में भेड़ की तरह हो, पर आप अपना आत्मविश्वास बनाए रखें, अपनी क्षमताओं को पहचानें और अपने काम में लगे रहें। आप जैसे भी हैं खुद को स्वीकार करें। आपके अंदर कुछ कमियां हो सकती है, पर आप अपने आप में यूनिक है और आप इस दुनिया में अपनी तरह के अकेले इंसान हैं। इसलिए घबराइए मत, चिंता नहीं, चिंतन करके 100% अपने काम में जुट जाइए। सक्सेस आपका इंतजार कर रही है। प्रिय साथियों, आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ की किसी समस्या को लेकर फिलहाल मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं 27 जुलाई को गुड़गांव गुरुग्राम में हूं, 28 जुलाई काठमांडू नेपाल में रहूंगा, 3 अगस्त को अहमदाबाद, 4 अगस्त मुंबई, 10 अगस्त दिल्ली, 11 अगस्त को पुणे में रहूंगा, 17 अगस्त इंदौर, 18 अगस्त कोलकाता और उसके बाद सितंबर महीने में विदेश यात्रा पर जा रहा हूं। 7 सितंबर दिल्ली, 9 सितंबर सिंगापुर, 10, 11, 12 सितंबर मेलबर्न और 13, 14 सितंबर को मैं सिडनी ऑस्ट्रेलिया में रहूंगा। आप चाहें तो यहां पर पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। चंद सेकंड आप लोगों को लूंगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। देखिए, आज रात को 9:19 तक सप्तमी और बाद में अष्टमी तिथि रहेगी। आज ही दोपहर में 1:01 तक रेवती और बाद में अश्विनी नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी, आनंद आदि, सुनफा और बुधादित्यों के साथ तो मिल ही रहा है, लेकिन एक नया धृति योग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि वृषभ, सिंह, वृश्चिक और कुंभ है तो शश योग लाभ मिलेगा। आज चंद्रमा अपनी राशि बदल देंगे। दोपहर को 1:01 के बाद मेष राशि में प्रवेश करेंगे और 1:01 तक चंद्रमा राहु का ग्रहण दोष भी रहेगा। आज के दिन शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में तो दो बार मिलेंगे। दोपहर 12:15 से 1:30 अभिजीत मुहूर्त है और दोपहर को 2:30 से 3:30 बजे तक लाभ और अमृत का चौघड़िया है। लेकिन सुबह 9 से 10:30 बजे तक राहुकाल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न करें तो बेहतर है। आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं।
कई बार हमें नए संबंध, नए कॉन्टैक्ट मिलते हैं, उन्हें हम अपने दिल की बात कह देते हैं। यह आज आपको नहीं करना है, वरना यह राज आपका उजागर हो जाएगा। वर्क प्लेस पर स्थिति थोड़ी तनावपूर्ण रहेगी, मन थोड़ा डिस्टर्ब रहेगा, काम में मन नहीं लगेगा, आलस्य आपको परेशान करेगा। एम्प्लॉयड पर्सन की ऑफिस में किसी के साथ बहस हो सकती है, इससे बचना होगा। बिजनेस में जितना हो सके अपने काम पर ध्यान रखें, जो प्राप्त है वही पर्याप्त है। इसी काम पर ध्यान दीजिए, इसी बात पर ध्यान दीजिए। बिजनेस पर्सन को अकेले यात्रा करना बचना चाहिए। अकेले यात्रा करने से लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग हो तो किसी के साथ जरूर लेकर जाएं। कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट को कोई भटकाव करने का काम करेंगे, भटकाने का काम करेंगे। ग्रहण दोष के बनने से मन में अपने लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के प्रति शक पैदा होगा। आपके और आपके पिता के बीच मन मुटाव हो सकता है, ध्यान रखिएगा। यदि आप घर में बड़े हैं तो जिम्मेदारी निभाते हुए अपनों को और अपने से छोटों को स्पेस दीजिए अपनी जिंदगी जीने के लिए। आप नेगेटिव एनवायरनमेंट और लोगों से दूर रहिए। जितना अकेले रहोगे उतना अच्छा है। जिन लोगों को एलर्जी की समस्या वो आज भी परेशान रहेंगे। वृषभ राशि, बिस्तर से उठते ही अपने डे को डिजाइन कर लीजिए, फिर वैसे ही चलते रहें। यह दिन आपका है, प्रॉफिट वाला दिन है। वर्क प्लेस पर आपके आलस्य के चलते आप पर वर्कलोड ज्यादा रहेगा, जिसमें टाइम का पता भी नहीं चलेगा और आप अपने काम भी ढंग से नहीं कर पाएंगे, ना ही वीकेंड को एंजॉय कर पाएंगे। इसलिए जल्दी उठें, ऑर्गेनाइज वे में अपने दिन को गुजारिए। एम्प्लॉयड पर्सन के पास आज काम बढ़ने वाले हैं। पार्टनरशिप में बिजनेस कर रहे हैं तो पार्टनर के साथ दोपहर 12:15 से 1:30 या दोपहर को 2:30 से 3:30 के बीच में सही और अच्छी मीटिंग होने वाली है। बिजनेस पर्सन के लिए दिन अच्छा है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, दूसरों की बातों से आप नकारात्मक होने वाले हैं और उसमें कोई प्रतिक्रिया न दें। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के बीच में जो तनाव चल रहा है उसे दूर करिए और वीकेंड पर एंजॉय करने के लिए निकल पड़िए। घर बदलने की प्लानिंग है तो इसे स्थगित करना ही समझदारी। आज आप बाहर घूमने जाना चाहते हैं तो दोस्तों के साथ इसके लिए चर्चा करें और वैल्यूएबल चीजों का ध्यान रखिए। सेहत के मामले में आज आप लकी हैं। मिथुन राशि, आप क्या काम से अपने दिन को गुजारते हैं, क्या आपकी जॉब है, उस पर थोड़ा रूटीन को बदलिए, नयापन लेकर आइए। धृति योग के बनने से वर्क प्लेस पर आप अपने काम पर फोकस करिए, जल्दी काम निपटा कर एंजॉय कर लेंगे। एम्प्लॉयड पर्सन करियर को लेकर सतर्कता बरतिए, अपने प्रयासों में तेजी लाएं। बिजनेस पर्सन को चौकन्ना रहना होगा और माल से लेकर तिजोरी तक सभी जगह पर अपनी पैनी नजर रखनी होगी, वरना चोरी की आशंका है। बिजनेस पर्सन का बिजनेस में धन आज खर्च ज्यादा होने वाला है। हो सकता है रिनोवेशन या कुछ खरीदने में ज्यादा पैसा लग जाए। कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट को आज समय का पता ही नहीं चलेगा। ज्ञानवर्धक बातें मिलने वाली है। अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपके बहुत काम आएगी। वीकेंड पर जीवन के कठिन दौर में या कोई बड़ा फैसला लेने जा रहे हैं तो परिवार से डिस्कस जरूर करेगा। आज शाम को आपका अड़ियल स्वभाव हो सकता है। गुस्सा और जिद्दीपन आपके स्वभाव को डिस्टर्ब करेंगे। जिन लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर की बातचीत अभी बंद है, दूर है, तो एक दूसरे से मिलने का प्रयास करें। अगले की गलती पर माफ कर दीजिए, अपनी गलती पर माफी मांग लीजिए। बैकबोन की तकलीफ या लोअर बैक की तकलीफ परेशान कर सकती है। कर्क राशि, अच्छे काम करके, किसी से मुलाकात करके, किसी की मदद करके आपका भाग्य चमकने वाला है। वर्क प्लेस पर आप अपने काम में इतने मगन हो जाएं कि आपको समय का पता ही नहीं चले। बिजनेस में किसी प्रोडक्टिव काम में आपकी रुचि रहेगी और अपने प्रोडक्ट की बिक्री पर भी आज ध्यान दे पाएंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अनावश्यक बातों में अपना समय खराब करने वाले, इससे बचना होगा। स्मार्ट वर्क और टाइम के साथ खुद को मैनेज करने से आज दिन आपका शानदार रहेगा। अपने दिन को बेहतर बनाने के लिए एक्स्ट्रा और एडवांस में काम कर लीजिए ताकि वीकेंड को एंजॉय कर सकें। परिवार में थोड़ी बहुत अनबन चलती रहती है, लेकिन आप आज उस विवाद को सुलझाने में कोई ध्यान न दें, वरना और बात बिगड़ जाएगी। आप सामाजिक काम में अपनी भागीदारी बढ़ाएं और हो सके तो अपने गली मोहल्ले, सोशल लाइफ के लिए कुछ करिए। फ्यूचर में आपके पार्टनर के साथ आप क्या स्पेशल काम करने वाले हैं उसके लिए आज अहम मुद्दों पर चर्चा हो सकती है। यदि आप किसी यात्रा पर जा रहे हैं तो इन्फेक्शन की तकलीफ परेशान कर सकती है। प्रिय साथियों, आइए अब चार राशि के बाद आज के गुरु मंत्र में बात करते हैं कि प्रोफेशनल लाइफ में सक्सेस पाने के लिए घर की महिलाओं को आज सभी को चंदन और अष्टगंध का तिलक लगाना चाहिए। 5 प्रकार के अनाज पक्षियों को अपने ही घर की छत पर डाल दीजिए या फिर बैल्कनी में। जिनके प्रोफेशन में दिक्कत आ रही है वो लोग स्वयं के हाथों से उत्तर दिशा में नीली बोतल में मनी प्लांट लगा कर रखें। शाम के समय में हनुमान जी मंदिर में चमेली के तेल का 5 मुखी दीपक प्रज्वलित करके घर आकर परिवार के साथ एक साथ भोजन करिए और बड़ों के चरण स्पर्श करिए। प्रोफेशनल लाइफ की दिक्कतें कम होना शुरू हो जाएगी। सिंह राशि, शादीशुदा है तो ससुराल वरना अपने परिवार से कोई समस्या आ सकती है, ख्याल रखिएगा। वीकेंड पर आपको अपने सब्जेक्ट पर पकड़ मजबूत रखनी है। आज मूड बहुत स्विंग होने वाला है, इसलिए मनपसंद काम करें और जितना शांत रहोगे उतना ही ज्ञान बढ़ेगा। एम्प्लॉयड पर्सन को प्रोफेशनल लाइफ को मेंटेन रखना है, क्योंकि ग्रहों का खेल ये कह रहा है कि आज संतुलन बिगड़ने वाला है। वर्क प्लेस में छोटी छोटी बातों को तूल देने से बच जाइए, वरना को वर्कर से झड़प हो सकती है। Construction, mining, properties, food and beverages, hotel, restaurant, spa, salon, gym, tours and travel वाले लोगों को आज बड़ा काम मिलने वाला है। आज दिखावे से बचना चाहिए, सिर्फ काम पर ध्यान देना चाहिए। बिजनेस पर्सन की सामाजिक छवि पर कोई आंच आ सकती है, कोई शक आप पर कर रहे हैं, कोई षड्यंत्र का शिकार आपको बनाना चाहते हैं, इसलिए अपनी एक्टिविटीज को गुप्त रखिए। ग्रहण दोष के बनने से उधारी वापसी को लेकर आज किसी से झगड़ा हो सकता है। रिश्तों में कोऑर्डिनेशन बिठाइए, सुर ताल और लय बिठाइए, स्वाभिमान के साथ चलते रहिए, कमजोर डोर को भी मजबूत कर देंगे। सेहत के मामले में आज आप लकी हैं। कन्या राशि, शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर वरना लव पार्टनर, वो भी नहीं तो दोस्तों के साथ बॉन्डिंग मजबूत करिए। वर्क प्लेस पर ऑफिशियल काम को लेकर बॉस के साथ मीटिंग हो सकती है और आपके सुझाव उन्हें पसंद आएंगे। मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में मैन्युफैक्चर हो सकते हैं, यानी कहीं पैसा फंसना, कहीं माल फंसना, कहीं लीगल कॉम्प्लिकेशन, टेक्नोलॉजी की तकलीफ, मैन पावर की तकलीफ परेशान कर सकती है। बिजनेस पर्सन को धन और समय का सही इस्तेमाल करना आना चाहिए, इसी से आपकी जीत होगी। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, स्मार्ट वर्क आपके भविष्य के लिए आज एक नींव रखने वाले हैं। दोस्तों के साथ ट्रैवल हो सकता है, लेकिन सेल्फी के चक्कर में कोई एडवेंचर नहीं करें। बच्चों की एक्टिविटी में आप भी शामिल होकर बच्चे बन जाएं, उनका साहस और मनोरंजन बढ़ेगा। वीकेंड पर फैमिली की जरूरतों को पूरा करने के लिए आज आपकी जेब ढीली होने वाली है। ज्यादा मीठा मत खाइएगा वरना तकलीफ हो सकती है। तुला राशि, पुरानी मानसिक और शारीरिक बीमारी में कमी या उससे छुटकारा मिल सकता है। वर्क प्लेस पर पंक्चुअलिटी, डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी के साथ अगर आप काम करेंगे तो किसी के लिए रोल मॉडल बन जाएंगे। सीनियर और बॉस को खुश करने के लिए कोई चापलूसी मत करेगा, सिर्फ ईमानदारी से अपना काम करेगा। एम्प्लॉयड पर्सन, जिन काम को लेकर उम्मीद खो चुके हैं वो काम भी आज बन सकता है, बस आप डेडिकेशन दिखाइए। धृति योग के बनने से बिजनेस पर्सन के लिए दिन पैसे से पैसा कमाने के लिए अच्छा है। कस्टमर की संख्या बढ़ सकती है। आफ्टर सेल सर्विस अच्छी रखिएगा। पार्टनरशिप में बिजनेस करने वाले लोगों को बिजनेस रिलेटेड सभी जानकारी रखनी चाहिए। कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट को प्लान बनाकर एकाग्रता के साथ काम करिए, वरना आज दिन थोड़ा मैस हो जाएगा। परिवार में यदि छोटे बच्चे और बड़े बुजुर्ग हैं तो उनके स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देना होगा। जिन युवाओं के बाहर जाने या घूमने के लिए या जॉब और प्रोफेशन या फिर पढ़ाई करने के लिए जाना चाहते हैं, हो सकता है कोई कारण से टूर कैंसिल हो जाए। पेट की तकलीफ के कारण मुंह में भी तकलीफ हो सकती है। वृश्चिक राशि, आकस्मिक धनलाभ, अचानक से किसी से मुलाकात आपको खुश कर देगी। वर्क प्लेस पर आपको अपने काम से जल्दी फ्री होना है तो जल्दी काम पर लगिए ताकि वीकेंड को एंजॉय कर सकें। एम्प्लॉयड पर्सन, सीनियर के साथ कोई भी ऐसा बिहेवियर ना करे जिससे आपको पछताना पड़े। बिजनेस पर्सन को पैसों के मामले में सतर्क रहना होगा, कोई आपको नुकसान पहुंचा सकता है। सक्सेसफुल इंसान बनना है तो अलर्ट रहिए, दुनिया आपको स्मार्ट बना देगी। Business person, important document, valuable चीजों को संभाल कर रखें, इसका मिसयूज आज हो सकता है। कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट को आज do more और मेहनत करने की जरूरत है। समय का प्रबंधन अच्छा करिएगा। अपने आप को गैजेट्स की तरह अपडेट और अपग्रेड करिए, मजा आ जाएगा। फैमिली में जितना हो सके आज शांत और मौन रहिए, विवाद खत्म हो जाएंगे। सेहत के मामले में थोड़ा वजन कम करने के बारे में सोचिए और वॉक जरूर करिएगा। प्रिय साथियों, आइए अब 8 राशि बाद श्रावण मास स्पेशल बात करते हैं कि क्यों थाम लिया शिव ने त्रिशूल, डमरू, नाग और चंद्रमा। देखिए, भगवान शिव के साकार स्वरूप को जब हम देखते हैं तो उसमें चंद्रमा, नाग, डमरू और त्रिशूल, ये सारी चीजें दिखाई देती हैं। त्रिशूल, जब भगवान शिव साकार रूप में हुए तब उनके शरीर में 3 गुण विद्यमान थे, रज, तम और सत।
साइंटिफिक तरीके से देखें तो ये तीनों गुण प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन हैं और इन्हीं तीनों गुणों का प्रतीकात्मक स्वरूप त्रिशूल अपने हाथ में रखकर सृष्टि का संतुलन बनाए रखते हैं। दूसरा है डमरू। पुराणों के अनुसार जब मां सरस्वती का अवतरण हुआ तब उन्होंने अपनी वीणा से ध्वनि को उत्पन्न किया। जब भगवान शिव ने नृत्य करते हुए अपना डमरू बजाया और इसी डमरू से जो ध्वनि निकली उसे सुर और ताल का नाम दिया गया। डमरू को ब्रह्मनाद का प्रतीक भी माना जाता है। तीसरा है नाग। वासुकी नाग की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें नागलोक का राजा बनाया। तब वासुकी नाग ने कहा कि मैं हमेशा आपके साथ रहना चाहूंगा। तब शिव ने प्रसन्न होकर उनको आभूषण के रूप में अपने गले में धारण किया। चौथा चंद्रमा। समुद्र मंथन के समय विष पान करने से उनके शरीर का तापमान इतना अधिक बढ़ गया था कि वो असहनीय हो गया। जब उन्होंने शीतलता प्राप्त करने के लिए चंद्रमा को अपने मस्तक पर धारण कर लिया। और दूसरी कथा यह भी है कि जब चंद्रमा को क्षय रोग हो गया तब रोग मुक्ति के लिए उन्होंने शिव की आराधना और उपासना की। तब शिव ने प्रसन्न होकर उनको रोग मुक्त करके अपने मस्तक पर धारण कर लिया, इसीलिए वो भाल चंद्र कहलाए। बात करते हैं धनु राशि की। घर की महिलाएं, स्पेशली माताजी की सेहत पर विशेष ध्यान देना होगा। वर्क प्लेस पर आप अपने काम से सजग होकर रहें और कोशिश करें कि काम में कम से कम गलतियां हों, अन्यथा सीनियर और जूनियर के सामने शर्मिंदा होना पड़ सकता है। एम्प्लॉयड पर्सन को राजनीतिक विवादों से दूर रहने की सलाह दी जाती है। अनावश्यक चर्चा और खर्चे आपको परेशानी में डाल सकते हैं। बिजनेस पर्सन को नीतिगत निर्णय लेते समय ध्यान रखना होगा। कोशिश करें कि कम रिस्क वाले काम करें। ऐसे लोग जिनकी रेंटल इनकम की आय आज चल रही है उन्हें और बढ़ाने पर ध्यान देना चाहिए। स्पोर्ट्स पर्सन के लिए दिन मिश्रित है, जहां एक और पिछली गलतियों से डांट भी पड़ सकती है और दूसरी नई गलतियां भी आज करने वाले हैं। ग्रहण दोष के बनने से लापरवाही, लेट लतीफी और आलस्य आपको परेशान करेगा। खर्चों को बढ़ने से रोकना होगा और बजट बनाकर लिस्ट बनाकर खर्च करिए। जो लोग घर से दूर रहते हैं आज उन्हें अपने परिवार की बहुत चिंता सताएगी। जो लोग नशा करते हैं उन लोगों के लिए आज का दिन ठीक नहीं है। मकर राशि। साहस, करेज और एंथुसियाज्म में डेवलपमेंट होगा। वर्क प्लेस पर आप काम का ज्यादा भार नहीं उठाएं, जितनी रेस्पॉन्सिबिलिटी ले सकते हैं वही लीजिए, ज्यादा लेने पर लापरवाही हो सकती है। एम्प्लॉयड पर्सन नए काम को लेकर काफी उत्साहित नजर आएंगे। एक्साइटमेंट में कुछ गलती भी हो सकती है। कपड़े, खाने पीने की चीजों का काम करने वाले लोग, hotel, restaurant, spa, salon, gym, उनको आज मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। ग्राहक आकर्षित होने वाले हैं। बिजनेस के काम में पूरा मन लगाइए। दोस्तों और परिवार के साथ ट्रैवल करने का मौका मिलेगा और हो सकता है कि आज आपकी मन की कोई इच्छा पूरी हो जाए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आपका लक्ष्य क्या है और उस तक कैसे पहुंचा जाए, इसका रोड मैप खुद तैयार करिए, किसी और को मत बोलिए। शाम को परिवार के साथ कोई तीखी नोकझोंक हो सकती है, बचना होगा। लेकिन फैमिली के साथ आज पिलग्रिमेज टूर और स्पिरिचुअल यात्रा संभव है। सेहत के मामले में आज आप लकी हैं। कुंभ राशि।
पैसे से पैसा कमाने और पैसा जो फंसा उसे निकालने पर ध्यान दीजिए। वर्क प्लेस पर काम की स्थिति संतोषजनक रहेगी। जो प्राप्त है वही पर्याप्त है, इस पर ध्यान दोगे तो आज जल्दी फ्री हो जाओगे और अपने परिवार को वक्त दे पाएंगे। एम्प्लॉयड पर्सन अपने टारगेट को कंप्लीट करने के लिए एड़ी से चोटी तक का जोर लगा दीजिए। <clears throat> व्यावसायिक एक्टिविटीज के लिए समय अनुकूल है। आप छोटा या बड़ा कोई रिस्क लेकर आगे बढ़ सकते हैं। बिजनेस पर्सन को कानूनी नियम कायदे कानून पता होना चाहिए और नई टेक्नोलॉजी अपनानी चाहिए। <clears throat> Weekend पर स्टूडेंट का पढ़ाई से मन भटक जाएगा। प्यार, इश्क और मोहब्बत, घूमना फिरना और हो सकता है एंटरटेनमेंट में आपका पूरा वक्त लग जाए। <clears throat> घर में जरूरी चर्चा कर रहे हैं तो छोटे बच्चों को दूर रखिए, वरना उन पर इसका बुरा असर पड़ सकता है। फैमिली को सही ढंग से चलाने के लिए लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ आज एक सुखद संधि हो सकती है। योग, प्राणायाम और मेडिटेशन से दिन की शुरुआत करोगे तो मजा आ जाएगा। मीन राशि, आत्मसम्मान और आत्मविश्वास आज आपका बढ़ने वाला है। धृति योग के बनने से वर्क प्लेस पर आपकी प्रेजेंटेशन की क्वालिटी, आपकी स्किल क्वालिटी, एबिलिटी और बेहतर होने वाली है। सराहना भी किसी से मिलने वाली है। एम्प्लॉयड पर्सन पर कोई मुकदमेबाजी चल रही है तो आज वकील से मिलना शुभ रहेगा। बिजनेस पर्सन के रुके हुए काम को गति मिल सकती है। एक्टिव होकर काम करेंगे तो एम्प्लॉयड पर्सन को आज फ्रेंडली एनवायरनमेंट मिल जाएगा। बिजनेस पर्सन को कंपनी की तरफ से बेहतर स्कीम मिल सकती है। ग्राहकों के साथ आपको बड़े ऑफर मिल सकते हैं। जो लोग डिजाइनिंग का काम करते हैं आज उनको नए ग्राहक, नए क्लाइंट मिलने वाले हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज आपको आज आगे रखेंगे। वीकेंड पर घर में किसी तरह का निर्माण कराना चाहते हैं तो पहले जरूरी चीजों की लिस्ट बना लीजिए, वरना इसमें डिले हो सकता है। स्वास्थ्य को लेकर सचेत हैं, यात्रा में ज्यादा सचेत रहिएगा। प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में दो बातें करते हैं। पहला, एस्ट्रो ज्ञान। सूर्य चंद्रमा की युति अगर सेवंथ हाउस में हो तो शादी लेट होती है और वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी नेगेटिविटी ज्यादा रहती है। पति है तो पत्नी की और पत्नी है तो पति की सेहत खराब रहती है। व्यक्ति अपने जीवन साथी के साथ मजबूत रिश्ते तो बनाना चाहता है, लेकिन कई बार भावनात्मक रूप से उसके साथ इमोशनल अत्याचार होते हैं। व्यक्ति के व्यवसायिक संबंध और साझेदारी पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। व्यक्ति अपने साथी के साथ मिलकर अच्छी तरह से काम करता है, लेकिन जन संपर्क में थोड़े ढीले रहते हैं। ऐसे लोगों का लोग फायदा ज्यादा उठाते हैं। इनके कॉन्ट्रैक्ट का लोग जो है फायदा उठाकर कॉन्ट्रैक्ट ले लेते हैं और आत्मविश्वास इनका थोड़ा डगमगाता ज्यादा है। दूसरी बात, अगर आज आपका जन्मदिन, मैरिज एनिवर्सरी का स्पेशल डे है तो न्यायाधिपति शनिदेव का तेल से अभिषेक करें और वहीं पर बैठकर दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ करिए। काली चीजें, छाता गरीब मजदूर या जरूरतमंद लोगों को आप बांट सकते हैं और किसी गरीब को जूते चप्पल भेंट कर दीजिए, आपका कल्याण होगा। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। हर हर महादेव। प्रिय साथियों, 22 जुलाई से भोलेनाथ का अति प्रिय श्रावण महीना प्रारंभ हो रहा है। भोलेनाथ के मस्तक पर चंद्रमा सुशोभित है और आज के दौर में सबसे ज्यादा लोग मानसिक तनाव से ग्रसित है और मानसिक तनाव चंद्रमा ही देते हैं। भोलेनाथ की आराधना किस प्रकार की जाए ये आम साधक को नहीं पता होता है। इसके लिए हमने आपके लिए बीड़ा उठाया है और 22 जुलाई के बाद चारों सोमवार पर आपके लिए हमारे जोधपुर के विद्वान पंडितों द्वारा विशेष रूप से पूजन किया जाएगा, जिसके लिए आपको अपना नाम, माता पिता का नाम, अपना गोत्र और अपनी मनोकामना भेजनी होगी। हम लाइव टेलीकास्ट के दौरान आपका नाम लेंगे, भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए विशेष मंत्र उच्चारण करेंगे, विशेष पूजन करेंगे, ताकि आप अपने जीवन में श्रेष्ठता प्राप्त कर सकें। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। हर हर महादेव।